बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा में ओएमआर सीट पर की गई गलतियों का किस प्रकार से आयोग प्रभाव डालने वाला है रिजल्ट पर, इसको लेकर के अभ्यर्थी आयोग पर आज उपस्थित थे। उनके द्वारा जो जानकारी दी गई है उसके बिहाफ पर मैं आपको बता रहा हूं कि आयोग ने इन गलतियों पर जो कि ओएमआर सीट में अभ्यर्थी के द्वारा कर दी गई है, रिजल्ट के संदर्भ में उनके द्वारा क्या कुछ कहा गया है, अंत तक जरूर जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आप सेफ स्कोर के बारे में जानना चाहते हैं इस शिक्षक भर्ती प्रक्रिया के मामले में, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डेडिकेटेड वीडियो का लिंक दिया गया है, जिसमें अगर B.Ed बाहर होता है तो केवल डीएलएड के लिए कितना सेफ स्कोर हो सकता है और अगर B.Ed रहता है तो उस कंडीशन में सेफ स्कोर क्या हो सकता है। दोनों डेडिकेटेड वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं। ओएमआर में जो प्रमुख गलती थी वह, जैसा कि आपको ज्ञात होगा, आपका जो आइडेंटिफिकेशन है वो आपके नाम से नहीं है, क्योंकि ऑप्टिकल मार्क रीडर जो है वह केवल उन्हीं फील्ड्स को पढ़ पाता है जिसके अगेंस्ट में आपने बबल किया हुआ था, जैसे कि आपका रोल नंबर। तो आप परीक्षा में अपने रोल नंबर से पहचाने जाएंगे, ना कि अपने नाम से। जो भी अभ्यर्थी इस रोल नंबर में गलती किया हुआ था, तो ऐसा एक अभ्यर्थी आयोग में उपस्थित था, उन्होंने आयोग को अपनी समस्याएं बताई, तो आयोग ने बताया कि अगर आपने ऊपर ब्लॉक में सही लिखा है तो हम पूरा प्रयास करेंगे कि उसको किस प्रकार से ट्रीट किया जाए। हालांकि इससे पहले की परीक्षाओं में जब बीपीएससी परीक्षा लेता था, उनके द्वारा ओएमआर में थोड़ी सी भी गलती होती थी तो उसको रिजेक्ट कर दिया जाता था। लेकिन इस बार BPSC TRE की परीक्षा में आयोग इतनी अच्छी तरीके से कार्य कर रहा है और इतने फेवरेबल कंडीशन में डीएलएड, माफ कीजिएगा, बच्चों के, छात्रों के इतने फेवरेबल कंडीशन में है कि किस प्रकार से ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यर्थियों को लाभ पहुंचाया जाए, और इसी के क्रम में उनकी ओएमआर में की गई गलतियों को भी नज़रअंदाज करते हुए वो अपने स्तर पर पूरा प्रयास कर रहे हैं कि अभ्यर्थी का अहित ना हो और उनका रिजल्ट जारी कर दिया जाए। तो उस अभ्यर्थी ने बाहर आकर के, आयोग से बाहर आकर के ये बताया कि उसमें जो ब्लॉक में अभ्यर्थी ने रोल नंबर लिखा है उसके अकॉर्डिंग वो लोग कोशिश कर रहे हैं कि आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाए। इसके बाद से जो सबसे बड़ी समस्या थी वो समस्या थी जो आपका बुकलेट सीरीज होता है, जैसे कि A B C D P Q R S जो भी आपकी परीक्षा पेपर में होगा, इसको लेकर के आयोग का ये स्पष्टीकरण है कि चूंकि चार सेट हैं ए बी सी डी मान लीजिए, तो आपका ओ एम आर सीट जो है वो चारों सेट के रिगार्डिंग चेक किया जाएगा और एक एक करके चारों सेट के अकॉर्डिंग नंबर आपका देखा जाएगा। जिस भी सेट के अकॉर्डिंग आपका नंबर सबसे ज़्यादा होगा वही सेट आपका मानते हुए आयोग रिजल्ट जारी कर सकती है। इस प्रकार से अभ्यर्थियों ने दावा किया है जो कि आयोग में गए हुए थे। मैं आपको उन अभ्यर्थियों के बिहाफ पर ही बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये अभी शुरुआती रुझान है, जब इस प्रकार के मामले को लेकर के आयोग खुद स्पष्टीकरण देगा या फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस में बीपीएससी चेयरमैन के द्वारा बोला जाएगा, तब आप इसको ऑथेंटिक मानिएगा। लेकिन ये शुरुआती रुझान है जो कि निश्चित तौर पर उन अभ्यर्थियों के लिए राहत की खबर हो सकती है जो कि इस प्रकार की गलती किए हुए हैं और अच्छा स्कोर होने के बावजूद भी उनको इस भर्ती प्रक्रिया से बाहर होने का खतरा मंडरा रहा है। उनके लिए मैं बता रहा हूँ कि ये सभी अभ्यर्थी उपस्थित थे बीपीएससी आयोग में, जो कि आयोग के अंदर से ये सभी सूचनाएं लेकर के आए हैं, उन्हीं के बिहाफ पर मैं आपको बता रहा हूँ। तो यही दो मेजर प्रॉब्लम थे जिसकी वजह से आपका रिजल्ट रुकता है। एक तो आपका रोल नंबर और दूसरा आपका जो सीरीज भरना था वो। बाकी के अन्य जितने भी फील्ड हैं उसकी वजह से आपका रिजल्ट कभी भी नहीं रुकेगा। जैसे सिग्नेचर आपने गलत कर दिया या फिर दूसरा सिग्नेचर कर दिया, वो कर दिया, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि ऑप्टिकल मार्क रीडर उसे रीड करता ही नहीं है। इसके अलावा नाम लिखने में अगर आपने कुछ गलती कर दी तो वो भी ऑप्टिकल मार्क रीडर उसे रीड नहीं करता है। बाकी अगर आपने प्रश्नों को सॉल्व करते समय एक ही प्रश्न के दो विकल्प को चुन लिया था तो भी आपका कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, केवल वो प्रश्न ऑप्टिकल मार्क रीडर रीड नहीं करेगा, बाकी के प्रश्नों की जांच वो करता है। तो इस प्रकार से सबसे बड़े जो दो मेजर प्रॉब्लम थे जिसकी वजह से रिजल्ट रुकता है, उसका आयोग कहीं ना कहीं पॉजिटिव रिस्पॉन्स दे रही है और निश्चित तौर पर अभ्यर्थियों के फेवर में एक तरीके से उनके इस मामले को ट्रीट करने के लिए कह रही है। आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा सेफ स्कोर जानने के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।